Hello and welcome back, welcome to the Tailwind CSS course. यह लेक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर हम रिस्पॉन्सिव डिजाइन के बारे में सीखने वाले हैं। हाइट और विड्थ किस तरीके से हम असाइन कर सकते हैं Tailwind CSS के अंदर में। ये लेक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर हम हाइट और विड्थ को देखने वाले हैं, किस तरीके से हाइट विड्थ के हिसाब से हम अपने स्क्रीन, स्मॉल स्क्रीन में, लार्ज स्क्रीन में अपने वेबसाइट के ब्रेक पॉइंट को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा जो पूरे डिवाइस, पूरे इस लेक्चर के अंदर काम आएगा। सबसे पहले आप क्या करना, गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देना और थोड़ा सा स्क्रॉल करते हुए जब कोर कॉन्सेप्ट पे क्लिक करोगे आप तो ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पर रिस्पॉन्सिव डिजाइन का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, रिस्पॉन्सिव डिजाइन में यहाँ पे break point, break point prefix लिखा हुआ है। इस ब्रेक पॉइंट प्रीफिक्स को आप थोड़ा सा ध्यान से देखो तो यहाँ पे S M, M D, L G, X L, two X L. ठीक है, इसका मतलब एस एम का मतलब आप स्मॉल डिवाइस के लिए मत समझ लेना, ये आप एस एम से स्मॉल डिवाइस के लिए टारगेट मत करना। वैसे भी जो नॉर्मल हमारा Tailwind CSS है मोबाइल फर्स्ट के हिसाब से आप इसमें डिजाइन कर सकते हो, लेकिन एस एम का मतलब होता है स्मॉल ब्रेक पॉइंट। ठीक है, अगर आप थोड़ा स्क्रॉल करो नीचे तो ये क्लियरली यहाँ पे मेंशन है कि एस एम जो है वो मोबाइल टारगेट डिवाइस के लिए नहीं है। ठीक है, अगर आप यहाँ पे थोड़ा देखो यहाँ पे तो यहाँ लिखा गया है don't think of S M as meaning of a small screen, think of it as at the small break point. Okay, तो ये आपको समझ में आएगा किस तरीके से इसे आप स्मॉल स्क्रीन के लिए मत समझना या फिर कोई मोबाइल स्क्रीन की स्मॉल स्क्रीन मतलब मोबाइल स्क्रीन आप समझ सकते हो, इसे आप स्मॉल ब्रेक पॉइंट समझना। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था इसलिए मैं बता दिया पहले ही शुरू में, सबसे पहले ही। अगर आपको कन्फ्यूजन आ रहा है कि एस एम, एम डी इन सब कहाँ यूज़ करूँगा तो आप पेशेंस रखो, मैं आपको हर चीज़ एकदम स्टेप बाय स्टेप क्लियर करके दिखाऊँगा। ओके, और इस लेक्चर के अंदर हम हाइट और विड्थ के बारे में समझने वाले हैं। तो थोड़ा सा आप यहाँ से स्क्रॉल करते हुए नीचे जाओगे तो ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पे साइजिंग के बारे में मिल जाएगा। ये रिस्पॉन्सिव डिजाइन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। इससे पहले मैं एक क्रिएट कर लेता हूँ Tailwind CSS का नॉर्मल वो। यहाँ मैं क्लिक किया गेट स्टार्टेड पे, प्लीज सीडीएन के यहाँ से ऑप्शन को मैं क्लिक कर लेता हूँ और ये लेक्चर नंबर फोर है तो यहाँ मैं इसे कॉपी किया, एक यहाँ मैं अपना कोड एडिटर को ओपन कर लिया और एक नया फाइल क्रिएट कर लेता हूँ जिसका नाम रखता हूँ index dot H T M L. Okay, ये सारा जितना भी सोर्स कोड है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो साइट मिलेगा वहाँ पे आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, ये एक ध्यान रखना कि अगर आप नॉर्मल आप, आप खुद से एच टी एम एल create करो, जैसे सपोज कि जब किसी लोगों का मन करे खुद से अपना एच टी एम एल क्रिएट करने का, तो नॉर्मल क्या करना है, यहाँ से इसे डिलीट कर देना। यहाँ पे शिफ्ट और एक्सक्लेमेशन मार्क को प्रेस करोगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे एमिट के हेल्प से आप एच टी एम एल कोड को जनरेट कर सकते हो। ठीक है, तो उसमें नॉर्मल यहाँ जाना और यहाँ से केवल इस स्क्रिप्ट को यहाँ से कॉपी कर लेना। ठीक है, इस स्क्रिप्ट को आप यहाँ से कॉपी करके और इस कोड के अंदर में जाके हेड सेक्शन के जस्ट टाइटल के नीचे या टाइटल के ऊपर कहीं पे भी आप इसको पेस्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, लेकिन जब इसे ध्यान तब देना जब सपोज कीजिए आपके वेब पेज के अंदर में दो तीन style dot C S S page attach हो, तो ये ध्यान रखना कि जो सबसे लास्ट में होगा उसका प्रेफरेंस सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है, आने वाले लेक्चर में हम देखने वाले हैं किस तरीके से ये काम करता है, ये प्रीफिक्स जो नंबरिंग कैसे मैटर करता है, इन सब चीज़ों के बारे में। ओके, हाँ, एक एच वन क्रिएट कर लेता हूँ। ओके, यहाँ इसमें सबसे पहले मैं हेलो वर्ल्ड लिख लेता हूँ।
कुछ इस हेलो वर्ल्ड को यहाँ पे सेव करता हूँ और ओपन विथ लाइव सर्वर के हिसाब से मैं इसे ओपन कर लेता हूँ ओके कुछ ये हेलो वर्ल्ड कुछ इस तरीके के दिख रहा है यहाँ पे। अब इसमें कुछ क्लासेस ऐड करता हूँ सबसे पहले, ठीक है? तो यहाँ मैं कुछ क्लास ऐड करता हूँ। अभी मैं दिखाऊंगा हाइट विड्थ के बारे में, अब थोड़ा सा पेशेंस थोड़ा लिख लेता हूँ जिससे कि थोड़ा कुछ पता चले कि अच्छा हाँ इस पेज के अंदर कुछ लिखा हुआ है, ठीक है? इसके टेक्स्ट साइज़ को मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ, ठीक है? इसका रख लेता हूँ फोर एक्स एल, ठीक है? और इसके कलर को मैं चेंज कर लेता हूँ, टेक्स्ट डैश ग्रीन, उसके बाद 500, ओके। इसे मैं सेव करूँगा तो ये कुछ इस तरीके देखिए, ओके। अब यहाँ पे हम सबसे पहले अपने विड्थ वाले सेक्शन में चले जाते हैं जो कोड कॉन्सेप्ट के अंदर में था। यहाँ सबसे पहले मैं विड्थ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे काफ़ी सारा विड्थ दिया गया, जैसे विड्थ जीरो, तो जनरली कोई विड्थ जीरो सेट नहीं करता, ये बाय डिफॉल्ट ही रहता है ना, ये हमेशा मल्टीप्लाई बाय फोर चलता है। जैसे सपोज कीजिए आपको डब्लू डैश एट डालना है, इसका मतलब हो जाए थर्टी टू पिक्सल, ठीक है। नाइन का मतलब nine into four thirty six, उसका टेन इंटू फोर फोर्टी, इस तरीके से चलते हैं। जैसे सपोज कीजिए आप फिफ्टी सिक्स डालोगे तो ऑटोमेटिकली टू टू फोर हो जाएगा, इसको फोर के मल्टीपल में ये रहता है, ठीक है। और सिक्सटी हो गए टू फोर्टी होगा यहाँ पे, इस तरीके से फोर के मल्टीपल में होता है। ये तो नॉर्मल हो गया पिक्सल के हिसाब से, अब परसेंटेज के हिसाब से दिखाता हूँ आपको, ठीक है। विथ ऑटो डालोगे तो जो भी ऑटोमेटिकली जिस हिसाब से आपका कंटेंट होगा उस हिसाब से फिट हो जाएगा। उसके बाद W by two one by two हो गया, जो कोई फिफ्टी परसेंट स्पेस को एक्वायर करेगा। मैं इन सब चीज़ों को अभी एग्जांपल लेके दिखाऊंगा, ये बस आपको बता रहा हूँ कि कहाँ से अगर कोई चीज़ मैं लेके आ रहा हूँ तो कहाँ से ले रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। अगर आप देखना चाहो तो यहाँ पे कोई भी चीज़ मैं अपने मन से नहीं लिखूंगा, अपने मन से लिखूंगा। सपोज कीजिए लिखना हो मुझे, अगर यूटिलिटी क्लासेस में ऐड करना होगा, यहाँ पे twenty pixel thirty pixel add कर सकते हैं, लेकिन यहाँ बाय डिफॉल्ट काफ़ी सारा चीज़ें यहाँ पे दिया गया, तो उसको भी मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ, ओके। अब थोड़ा सा अब यहाँ पे कुछ एग्जांपल दिया गया उसको मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे सपोज कीजिए मैं इसे यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ओके। इन सबको कॉपी कर लिया और यहाँ मैं इसको पेस्ट करके दिखाता हूँ कुछ किस तरीके से कौन सा विड्थ कितना स्पेस एक्वायर करेगा, ओके। तो यहाँ गया, इसको मैं कंट्रोल भी करके पेस्ट करके सेव कर दिया। तो अभी ये दिख नहीं रहा होगा यहाँ पे स्पेस, क्योंकि इस, इसके अंदर में कोई भी आ, कुछ भी यहाँ पे ऐड नहीं किया गया। जैसे सपोज कीजिए इन सब का मैं यहाँ पे बैकग्राउंड कलर एक ही बार चेंज कर देता हूँ, ओके। सबको यहाँ मैं क्लिक करता हूँ अल्ट के साथ, अल्ट के साथ जहाँ जहाँ आप माउस को क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली वहाँ पे वो ऐड होने लगे, वहाँ पे आप क्लिक करके एडिट डिलीट सब कर सकते हो, ओके। इसको पहले डिलीट किया, यहाँ मैं बैकग्राउंड कलर डाल देता हूँ, रेड डाल देता हूँ, ओके, रेड 500 डाल देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद कुछ टेक्स्ट यहाँ पे जैसे मैं डाल देता हूँ hello and welcome back, okay. अब अगर मैं यहाँ पे सेव करूँ तो ये देखो विड्थ 96 जो है वो कितना सारा विड्थ एक्वायर कर रहा है, उस तरीके से यहाँ पे बन गया। विड्थ 96 देखो, उसके बाद 80 हो गया, 250, तो इसको 4 से मल्टीप्लाई करो उतना पिक्सल के आसपास में ये विड्थ एक्वायर कर रहा है, ओके। तो अब विड्थ के कॉन्सेप्ट को समझ गए। अगर आपको अपने हिसाब से चाहिए, जैसे सपोज कीजिए आपको 200 पिक्सल चाहिए, 400 पिक्सल चाहिए, तो ये पिछले वीडियो में भी आपको बताया था, लेकिन अब एक बार और मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ मैं लिखूँगा डिवीजन, इस डिवीजन के अंदर मैं एक क्लास को ऐड करूँगा, ठीक है। और इस क्लास में, इस क्लास का जो विड्थ होगा अपने हिसाब से मैं सेट करना चाहूँगा। जैसे सपोज कि आपको 300 पिक्सल चाहिए, ओके, तो यहाँ लिखूंगा मैं 300 पिक्सल, ठीक है। और इसके अंदर मैं कुछ लिख लेता हूँ जैसे कि मुझे पता चल, जैसे सपोज कीजिए हेलो रखता हूँ, ओके। और इसके बैकग्राउंड कलर को चेंज कर लेता हूँ जिससे कि आपको डिफरेंट दिखाई दे कि 300 पिक्सल वाला किस तरीके से दिख रहा है, ओके।
इसका जो बैकग्राउंड होगा वो मेरा होगा ग्रे, जो कि थोड़ा ब्लैकिश टाइप का दिखेगा आपको। ग्रे नाइन हंड्रेड मैं डालता हूँ, ओके। मुझे बहुत फेवरेट कलर है मेरा ग्रे नाइन हंड्रेड, ठीक है। तो ग्रे नाइन हंड्रेड को अगर मैं यहाँ पे सेव करूँ तो आप देखना यहाँ पे ये मेरा थ्री हंड्रेड पिक्सल दिख रहा है वो, सॉरी ये गलत कर दिया, इसको मुझे डबल कोट में डालना चाहिए था। अब अगर मैं इसको सेव करूँ तो अब देखना यहाँ पे ये जो विड्थ है वो चेंज हो जाएगा। ये देखो चेंज हो गया, ये 300 पिक्सल के आसपास आ गया, 300 पिक्सल आ गया। इसको सपोज कि आपको 400 पिक्सल करना है तो इसे आप चेंज कर सकते हो। और अगर मैं इसे सेव करूँ अभी देखना तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ से चेंज होगा। देखो 400 एक हंड्रेड पिक्सल और बढ़ गया। तो आपको समझ गया किस तरीके से हम विड्थ को डिफाइन कर सकते हैं। और अगर थोड़ा और देखना चाहते हो थोड़ा और कॉम्प्लेक्स तरीके से, यहाँ तो सिर्फ नॉर्मल एक टाइप का हाइट था, थोड़ा और देखना चाहते हो तो इस एग्जाम्पल को आप कॉपी करो यहाँ से, ठीक है, और इसे कॉपी कर लिया, इसे मैं रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, या फिर इसे कमेंट आउट कर देता हूँ, जिससे कि जब मैं आपको सोर्स कोड दूँ तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। इसको मैं यहाँ से कमेंट आउट किया और इसके नीचे जाके इसमें कुछ चेंजेस करना पड़ेगा क्योंकि सारा का सारा वाइट बैकग्राउंड होगा तो आपको सही तरीके से नहीं दिखेगा आपको, ठीक है। इसको मैं सेव किया तो कुछ ये इस तरीके दिख रहा है। अब आपको दिख रहा होगा ये one by two space acquire का जो कि फिफ्टी परसेंट है, वन बाई टू का मैं आपको दिखा दिया था ना यहाँ पे फिफ्टी परसेंट, ये देखो थोड़ा हम यहाँ पे ऊपर जाएंगे और यहाँ देखो वन बाई टू कहीं लिखा होगा, ये देखो वन बाई टू मतलब विड्थ जो फिफ्टी परसेंट एक्वायर करेगा, ओके। तो ये फिफ्टी परसेंट एक्वायर कर रहा है। अगर आप चाहते हो इसके टेक्स्ट को सेंटर में डालना, इन दोनों टेक्स्ट के सेंटर में, तो थोड़ा सा इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान से इसको एडिट करना पड़ेगा, ठीक है। ये पहले से ही फ्लेक्स है तो ये दोनों जो है विड्थ फिफ्टी फिफ्टी परसेंट एक्वायर कर रहा है, तो इन दोनों डबल डॉट को मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ एक ही साथ इन दोनों में एडिट करके। और इसका मैं बैकग्राउंड एक का रख देता हूँ ग्रे, ठीक है, और नीचे वाले का रख देता हूँ जो दूसरा फिफ्टी परसेंट है, हाफ का रख देता हूँ ग्रे और जो हाफ है उसका नाम रख देता हूँ रेड, रेड नाइन, ठीक है, इसके बाद रहेगा। और जो टेक्स्ट है उसको मैं सेंटर में रख लेता हूँ, ठीक है, टेक्स्ट डैश सेंटर, और जो टेक्स्ट का जो कलर है वो भी मैं यहाँ पे वाइट रख लेता हूँ, ठीक है, बेस्ट रहेगा मेरे हिसाब से, जैसे कि आपको दिखे कि हाँ ये कुछ दिख रहा है मेरे को, ठीक है। अब इस, इसको अगर मैं यहाँ से सेव करूँ, ठीक है, तो अब यहाँ पे देखना हाफ पार्ट का ग्रे हो गया और हाफ पार्ट का रेड हो गया। देखो हाफ पार्ट में मैंने टेक्स्ट सेंटर डाला और टेक्स्ट वाइट डाला तो ये आ गया, लेकिन दूसरे वाले में मैंने ना टेक्स्ट सेंटर डाला ना वाइट डाला, तो यहाँ पे भी आप डाल सकते हो, ठीक है। इसको यहाँ से मैं कॉपी करके अगर इस हाफ पार्ट में डाल दूँ तो ये देखो ऑटोमेटिकली सेंटर में शिफ्ट हो जाएगा, और जो भी प्रॉपर्टी मैं यहाँ पे सेंटर और वाइट अप्लाई करूँगा ये यहाँ पे ऑटोमेटिकली टेक्स्ट शिफ्ट होकर आ जाएगा। ये देखो ऑटोमेटिकली यहाँ पे शिफ्ट हो गया। ये मैं लाइव सर्वर से ओपन किया हूँ इसलिए बार बार ये बिना रिफ्रेश किए हुए ही मुझे दिख जा रहा है, ओके। तो आपको समझ में आ गया कि विड्थ को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। अब आप अगर बूटस्ट्रैप से फैमिलियर होगे तो आप वहाँ पे एक कंटेनर क्लास यूज़ करते हो जो कि आपको 80% विड्थ पे दिखाता है। थोड़ा मैं पहले आपको हाइट के बारे में इन्फॉर्मेशन देता हूँ, फिर मैं किस तरीके से लार्ज डिवाइस के लिए या फिर स्मॉल डिवाइस के लिए क्रिएट करेंगे वो देखेंगे, ओके। तो ये हो गया। उसके बाद मिनिमम हाइट मैक्सिमम हाइट आप आराम से खुद से ही पढ़ लेना, इसमें बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है। उसमें यहाँ पे हाइट के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देता हूँ, ओके। अगर आप हाइट देखो तो हाइट सबसे पहले वही जीरो नॉर्मल वही विड्थ में डब्लू लगाते हैं, विड्थ के बाद जो भी आपको लगाना प्रॉपर्टी टू लगाओ तो मतलब होगा एट पिक्सल, इसको फोर से मल्टीप्लाई कर लेना। जैसे सपोज कि आपने यहाँ पे फाइव लगाया, डब्लू डाइस फाइव लगाओ तो ऑटोमेटिकली ट्वेंटी पिक्सल होगा। इस मल्टीप्लाई के हिसाब से आप इसको समझ लेना।
यहाँ पे 96 तक दिया गया है और 96 के बाद वन बाई टू परसेंटेज के हिसाब से और बाकी बाद की one by five और टू बाई फाइव इस तरीके से दिया गया, ओके। विड्थ तो समझ में आ गया, उसके बाद हाइट में भी सेम उसी तरीके से सारा चीज़, इसमें क्या एक्सप्लेन करूँ, अगर आपको विड्थ समझ में आ गया तो हाइट भी समझ में आएगा। यहाँ पे भी 96 तक दिया गया, इसको भी फोर से मल्टीपल में दिया गया है और उसका जो भी है परसेंटेज के ऊपर में दिया गया, ओके। तो ये चीज़ तो आपको समझ में आ गया होगा। अब ये जो एग्जाम्पल है इसको मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ ये किस तरीके से काम करेगा, ओके। तो ये जो सारा टेक्स्ट है इसको मैं फिर से कमेंट आउट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे कमेंट आउट कर दिया, इसको सेव करूँगा तो ये सारा का सारा गायब हो जाएगा, ओके। इसके नीचे अब हम यहाँ पे हाइट को देखने वाले हैं। अब इसको अगर मैं सेव करूँ तो यहाँ पे कुछ नहीं दिखेगा, केवल आपको यहाँ पे एक एक करके दिखते जाएगा, एक के नीचे एक के नीचे 96 दिखेगा। लेकिन मैं इसको इन सबको कमेंट आउट करता हूँ सबसे पहले और पर्टिकुलर आपको 96 हाइट वाला दिखाता हूँ इसका किस तरीके से दिख रहा है, ओके। तो इसमें मैं कुछ बैकग्राउंड डाल देता हूँ जिससे कि आपको दिखे कि कहाँ से कहाँ तक ये फैला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ मैं बैकग्राउंड डालता हूँ, ग्रे 900 ही ठीक है यहाँ पे, ओके। तो अब देखो 900 हाइट के साथ आ गया ये ऑटोमेटिकली, जो 96 96 इंटू फोर जितना भी पिक्सल हाइट है वो यहाँ पे दिखने लगा, ओके। अब आपको पर्टिकुलर चाहिए, सपोज कीजिए आपको चाहिए, इन सबको मैं यहाँ पे कमेंट आउट करता हूँ, एक अपने हिसाब से हाइट ऐड करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। इन सबको मैं कमेंट आउट किया और सपोज कीजिए इसे भी कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है। और आपको चाहिए ट्वेंटी पिक्सल, केवल आपको ट्वेंटी पिक्सल ही हाइट चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए मैं लिखूँगा, मैं यहाँ लिखूँगा एक डिवीजन ऐड करूँगा यहाँ पे, ओह ये कमेंट के बीच में कुछ ऐड नहीं होगा, इसके नीचे आ जाता हूँ, ठीक है। एक डिवीजन मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ, इस डिवीजन के अंदर में मैं लिखता हूँ हेलो, ठीक है। इस डिवीजन के अंदर मैं हेलो लिखा और यहाँ पे मैं एक क्लास ऐड करता हूँ, ठीक है। कोई भी चीज़ Tailwind CSS के अंदर हम जनरली आपको पता होगा क्लास से ही ऐड करते हैं। तो यहाँ क्लास ऐड किया, इसका मैं सबसे पहले बैकग्राउंड डाल देता हूँ रेड। मुझे रेड अच्छा लगता है, थोड़ा दिख, दिखने में ठीक लगता है, जिससे कि समझ में आ जाए अच्छा हाँ यहाँ पे डायरेक्ट सही तरीके से थोड़ा दिखता है, ओके। उसके बाद जो मेरा हाइट होगा सपोज कीजिए मैं डालना चाहता हूँ फिफ्टी पिक्सल के आसपास, ठीक है। तो हाइट हो गया मेरा फिफ्टी पिक्सल। अब इसे मैं सेव करूँगा तो आप ये देखो ये हाइट जो ऑटोमेटिकली फिफ्टी पिक्सल आ गया। अब यहाँ पे सपोज कीजिए अगर आप बूटस्ट्रैप से फैमिलियर हो गए तो आपको चाहिए केवल एट्टी परसेंट ही चाहिए लार्ज डिवाइस के अंदर, ना कि स्मॉल डिवाइस के अंदर, ठीक है। तो अब यहाँ पे जाओ, आपको बता दिया था मैं पहले ही, अगर आप एक बार और रिमाइंड करा देता हूँ, रिस्पॉन्सिव डिजाइन के ऊपर में अगर आप जाओगे तो अभी देखोगे S M M D L G ये लार्ज डिवाइस के लिए, ठीक है। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अभी हम लार्ज डिवाइस को टारगेट करेंगे, ठीक है। तो लार्ज डिवाइस में तो मैं लिखूँगा एल जी, उसके बाद यहाँ पे कॉलन लगाएंगे और लार्ज डिवाइस में मुझे जो विड्थ है वो चाहिए केवल ट्वेंटी फोर चाहिए, ठीक है। अगर इसको मैं यहाँ पे सेव करूँ तो ये देखो बिल्कुल ट्वेंटी सेव यहाँ पे छोटा सा हो गया। इसी तरीके से सपोज कीजिए आपको अब अगर मैं इसको मीडियम डिवाइस में देखूँ तब देखना मीडियम डिवाइस में बिल्कुल पूरा विड्थ रहेगा, पूरा स्मॉल डिवाइस में भी हंड्रेड परसेंट तक दिखेगा और मीडियम डिवाइस में जब भी मैं लार्ज में शिफ्ट लार्ज डिवाइस में शिफ्ट होऊंगा ऑटोमेटिकली ट्वेंटी फोर जो डब्ल्यू विड्थ है वहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ओके। तो यहाँ देखो लार्ज डिवाइस आते ही यहाँ पे शिफ्ट हो गया, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप मीडियम डिवाइस में भी चेंज करना चाहते हो तो मीडियम डिवाइस के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे एम डी, उसके बाद सपोज कीजिए आपको विड्थ चाहिए कितना? 96 नहीं, यहाँ पे डालता हूँ 54 डालता हूँ। क्या 54 है इसके अंदर? नहीं है। तो सपोज़ कीजिए यहाँ पे मैं 96 डालता हूँ, ओके। 96 डालने से कुछ इस तरीके यहाँ पे दिखते हैं। अगर सपोज़ कि इसको मैं छोटा करूँ तो देखना स्मॉल डिवाइस में फिर से 100 परसेंट ये यहाँ पे दिखेगा। स्मॉल डिवाइस में आके ऑटोमेटिकली 100 परसेंट दिखने लगा। तो आपको समझ में आएगा किस तरीके से हम स्मॉल डिवाइस, लार्ज डिवाइस और एक्सेल डिवाइस इन सब में कैसे टारगेट कर सकते हैं, हाइट विड्थ इन सब चीज़ों को, ठीक है। ये तो आपको बहुत आसानी से समझ गया। इसलिए बोलता हूँ रिस्पॉन्सिव डिजाइन के लिए हाइट और विड्थ बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, ये सीखना। अब मैं आपको कुछ चीज़ें क्रिएट करके यहाँ पे दिखाता हूँ, ओके। जैसे सपोज कीजिए इन सबको मैं यहाँ पे कमेंट कर कमेंट आउट कर देता हूँ, ओके। और एक डिवीजन के अंदर मैं कुछ टेक्स्ट क्रिएट करके दिखाता हूँ जो कि सेंटर में ला करके दिखाता हूँ, जिससे कि आपको समझ में आएगा अच्छा ये हाइट विड्थ का काम कैसे आता है, ओके। तो यहाँ एक मैं एक डिवीजन क्रिएट कर लेता हूँ। इस डिवीजन के अंदर मैं हेलो, ये मुझे याद रहता है इसलिए मैं डालता हूँ hello and welcome back, okay. ये हमेशा याद रहता है। ये हेलो एंड वेलकम बैक दिखने लगा। यहाँ मैं एक क्लास डालता हूँ। इस क्लास के अंदर मैं सबसे पहले जो किसी बिना किसी डिवाइस को टारगेट किए हुए मैं यहाँ पर डालता हूँ। बैकग्राउंड कलर मुझे मैं डालता हूँ यहाँ पे ग्रे नाइन हंड्रेड, ओके। और ग्रे नाइन हंड्रेड डालूंगा तो टेक्स्ट ऑटोमेटिकली जनरली ब्लैक है, तो इसको टेक्स्ट यहाँ पे वाइट मुझे डालना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं लिखूँगा वाइट और उसके बाद टेक्स्ट के साइज़ को मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ। तो लिखूँगा text text four X L, okay. अगर इसे मैं यहाँ पे सेव करूँ तो अब देखना हम्म, क्या एरर आ गया इसके अंदर, बैकग्राउंड में दो बैकग्राउंड डाल दिया, ओके। अगर अब इसे सेव करूँ तो ये कुछ इस तरीके से देखेगा। अब मैं चाहता हूँ कि ये सेंटर में आ जाए, ठीक है, जो मेरा टेक्स्ट है वो सेंटर में आ जाए। तो सेंटर के बारे में तो पिछले वीडियो में आपको बताया था किस तरीके से सेंटर में आता था। यहाँ पे टेक्स्ट डैश सेंटर, ओके। अब इसे सेव करूँ तो सेंटर में आ गया। अब चाहता हूँ कि हाइट जो है ऊपर से ये जो इसका जो विड्थ है, सॉरी इसका जो हाइट है वो 200 पिक्सल के आसपास होना चाहिए, ओके। तो यहाँ लिखूँगा हाइट, उसके बाद ब्रैकेट 200 एंड पी एक्स। अब इसे सेव करूँगा तो ऑटोमेटिकली देखो हाइट जो है यहाँ पे 200 पिक्सल के आसपास में आ गया, ओके। अब सपोज कीजिए आपको लार्ज डिवाइस नहीं, आपको मीडियम डिवाइस में चाहिए हाइट 200 पिक्सल, लेकिन लार्ज डिवाइस में कोई भी नहीं चाहिए, तो आप यहाँ पे क्या करो, इससे आगे जाओ एम डी और कॉलन लगा दो, इसे सेव करो ऑटोमेटिकली ये। अगर सपोज कि आप लार्ज डिवाइस को भी इस तरीके से टारगेट करना चाहते हो तो यहाँ पे लिखो एल जी और कॉलन, उसमें आप हाइट डालना चाहते हो, सपोज कीजिए आपको केवल थर्टी टू ही चाहिए, ठीक है, इसे आप यहाँ पे सेव कर दो तो ये हो गया लार्ज डिवाइस के लिए, ये मीडियम डिवाइस के लिए और स्मॉल डिवाइस के लिए तो बिल्कुल ही छोटा ही रहेगा। तो अब मैं इसे छोटा वोटा करके दिखता हूँ, देखो स्मॉल डिवाइस के लिए हो गया। उसके बाद अगर आप चाहते हो मीडियम डिवाइस के लिए तो मीडियम डिवाइस के लिए 200 पिक्सल के आसपास आ गया और लार्ज के लिए यहाँ पे नॉर्मल 100 पिक्सल की जो भी मैंने यहाँ पे डाला हूँ थर्टी टू इंटू फोर जो भी होता है उस हिसाब से यहाँ पे आ गया, ओके। अब चाहते हो कि सपोज कि ये लार्ज डिवाइस में जो आपका ये टेक्स्ट है वो लेफ्ट होना चाहिए, ठीक है। तो इसी तरीके से काफ़ी सारे प्रॉपर्टी को आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। लार्ज डिवाइस के अंदर में जो टेक्स्ट होगा वो सेंटर नहीं ब्रो लेफ्ट होना चाहिए, ठीक है।
अब इसे मैं अगर सेव कर दूँ तो देखो लार्ज डिवाइस के अंदर में ऑटोमेटिक हो गया। अब देखो मोबाइल डिवाइस के लिए ऐसे पर्टिकुलर आपको टारगेट करने की कोई ज़रूरत नहीं, जो आप बाय डिफ़ॉल्ट डालोगे ना, जैसे सपोज कीजिए जैसे यहाँ पे मैं आप देखो तो ये देखो यहाँ पे टेक्स्ट सेंटर, इसमें कोई डिवाइस टारगेट नहीं किया, ये ऑटोमेटिकली मेरा मोबाइल डिवाइस को टारगेट करेगा। क्यों? तो ये इसलिए पहले ही मोबाइल डिवाइस इसमें टारगेट हो, उसके बाद अगर आप अपने हिसाब से चेंज करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। सपोज कीजिए मुझे लार्ज डिवाइस के लिए यहाँ मैं मीडियम डिवाइस के लिए ऐड किया हूँ, ये देखो पर्टिकुलर मुझे मेरा जो टेक्स्ट सेंटर है वो मेरा स्मॉल डिवाइस के लिए होगा, क्योंकि मैं स्मॉल डिवाइस के लिए कोई यहाँ पे कोड नहीं लिखा हूँ, तो जो सेंटर वाला कोड होगा वो स्मॉल डिवाइस के लिए होगा। देखो मीडियम डिवाइस में भी कोई नहीं डाला हूँ और स्मॉल में भी मेरा टेक्स्ट सेंटर में ही है। तो आपको समझ में काफ़ी सारी चीज़ें, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है। आप एक बार खुद से इस, इस डॉक्यूमेंटेशन को ओपन करो और यहाँ पे जो काफ़ी सारी चीज़ें हैं उसको यहाँ पे एक बार पढ़ लेना। मैं यहाँ पे कस्टम थीम के बारे में अभी नहीं बताऊँगा, बाद में बताऊँगा, अगर अभी बताने लगूँगा थोड़ा सा ऑकवर्ड लगेगा। हाँ, बीच में एक लेक्चर इसके रिलेटेड मैं डाल दूंगा यहाँ पे, जो कस्टम कॉन्फिग को कैसे चेंज कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका पास हंड्रेड परसेंट कंट्रोल रहेगा आपके पूरे सी एस एस इन्वायरमेंट के हिसाब से। आप अपने हिसाब से कोई भी नेम चूज़ कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से, आप जैसे सपोज कि आपका नाम रवि, सूरज या कुछ भी हो, आप अपने हिसाब से कलर के नेम को भी वहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको ये जो टेलविंड कॉन्फिग जो यहाँ पे थीम एक्सटेंडेड का ऑप्शन देता है, ये सब चीज़ें प्रोवाइड करता है। तो ये सब चीज़ें हम आने वाले लेक्चर में देखने वाले हैं, ओके। तो आपको समझ आएगा विड्थ का क्या काम होता है, हाइट का क्या काम होता है, किस तरीके से हम विड्थ और हाइट को अलग अलग डिवाइस के हिसाब से सेट कर सकते हैं, ओके। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Take care and bye bye. अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे कि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ वो आपको बहुत आसानी से मिल जाए, okay. Take care and bye bye, thank you.